दोस्तों, आज हम आपको hanuman ji के उन बारह दिव्य नामों का रहस्य बताने जा रहे हैं, जिनके जाप से आपके सारे बिगड़े काम बन सकते हैं। दोस्तों, hanuman ji को उनके भक्त कई नामों से पुकारते हैं। hanuman ji के हर नाम के पीछे एक रहस्य के साथ एक अनूठी कथा भी है। तुलसीदास जी द्वारा लिखित hanuman chalisa में hanuman ji के 12 नामों का वर्णन मिलता है। इन 12 नामों की न सिर्फ एक रोचक कथा है, बल्कि हर नाम से जुड़ा एक मंत्र भी है, जिसे नियमित जपने से व्यक्ति के सारे काज निर्विघ्न पूर्ण हो जाते हैं और उनके जीवन में शुभता एवं सफलता का आगमन होता है। तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपको हमारे सृष्टि तथ्य चैनल पर। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो अपलोड करते रहता हूं। तो दोस्तों, hanuman ji का पहला नाम hanuman. मंत्र ओम श्री हनुमते नमः। एक बार जब hanuman ji की बाल अवस्था में सूर्य देव को फल समझ पर खाने के लिए उनकी तरफ बढ़ने लगे, तब इंद्रदेव ने hanuman ji को रोकने के लिए अपने वज्र से उन पर प्रहार किया था, जिसके बाद वज्र के प्रहार से उनकी ठुड्डी टेढ़ी हो गई थी। ठुड्डी को हनु कहा जाता है, तभी से उनका नाम hanuman पड़ा। सीता शोक विनाशन मंत्र ओम सीता शोक विनाशनाय नमः। इस नाम की रोचक कथा यह है कि जब समुद्र को लांघ hanuman ji माता सीता के पास पहुँचे थे, तब उन्होंने छोटा सा आकार धरकर पेड़ की आड़ में खुद को छिपा लिया था। उन्होंने माता सीता को श्री राम से बिछड़ने के शोक में द्रवित देखा। जब माता सीता के समीप कोई भी रावण का राक्षस नहीं था, तब समय का लाभ उठाते हुए उन्होंने माता सीता को अपना परिचय देते हुए खुद को राम का दूत बताया, जिसके बाद माता सीता का सारा शोक दूर हो गया। इसी वजह से hanuman ji को सीता शोक विनाशन कहा जाता है। लक्ष्मण प्राणदाता मंत्र ओम लक्ष्मण प्राणदात्रे नमः। ramayan के एक खंड में इस घटना का वर्णन मिलता है। लक्ष्मण जी और मेघनाथ के युद्ध में जब मेघनाथ ने छल से लक्ष्मण जी को आहत कर मूर्छित कर दिया, तब hanuman ji उनकी रक्षा हेतु संजीवनी बूटी लेकर आए थे, जिससे लक्ष्मण जी की जान बचना संभव हो सका। इसीलिए hanuman ji को लक्ष्मण प्राणदाता भी माना जाता है।
दसग्रीव दर्पहा मंत्र ओम दशग्रीवस्य दर्पाय नमः। दशग्रीव का मतलब होता है रावण और दर्पहा का अर्थ होता है घमंड तोड़ने वाला। ये तो समूचा जगत जानता है कि महाबली hanuman ने किस प्रकार अनेकों बार रावण का अहंकार चूर चूर किया था। इसी कारण से उनका एक नाम दशग्रीव दर्पहा पड़ा। अंजनी सूत मंत्र ओम अंजनी सुताय नमः। hanuman ji ने कार्तिक कृष्ण चतुर्दशी को प्रदोष काल में जन्म लिया था, इसी कारण से वह अंजनी सुत कहलाए। वायुपुत्र ओम वायुपुत्राय नमः। बजरंगबली का जन्म वायुदेव के आशीर्वाद से हुआ था और पवन देव उनके मानस पुत्र भी है, इसीलिए hanuman ji का एक नाम वायुपुत्र या पवन पुत्र भी है। महाबल ओम महाबलाय नमः। hanuman ji अत्यंत बलशाली है। ऐसा माना जाता है कि बाली, रावण, भीम, ऐरावत, इंद्र आदि सभी का बल मिलाकर भी hanuman ji के बल से इनकी तुलना संभव नहीं। hanuman ji के बल के कारण ही स्वर्ण लंका क्षण भर में राख का ढेर बन गई थी। इसी कारण से hanuman ji को महाबली भी कहा जाता है। रामेष्ट मंत्र ओम रामेष्ठाय नमः। hanuman ji भगवान श्री राम के प्रिय माने जाते हैं। उनके रोम रोम में राम बसे हैं। राम काज में hanuman ji का महत्वपूर्ण योगदान रहा था, इसी कारण से उनका एक नाम रामेष्ट भी पड़ा। फाल्गुन सखा मंत्र ओम फाल्गुन सखाय नमः। hanuman ji को अर्जुन का मित्र माना जाता है। इनके पीछे का तर्क यह है कि फाल्गुन का अर्थ है अर्जुन और सखा का अर्थ है मित्र, यानी कि वो जो अर्जुन के मित्र है। इसके अलावा महाभारत और भागवत गीता दोनों ग्रंथों में इस बात का उल्लेख मिलता है कि hanuman ji ने महाभारत के युद्ध के दौरान अर्जुन के रथ पर विराजित होकर उनकी रक्षा की थी। पिंगाक्ष मंत्र ओम पिंगाक्षाय नमः।
पिंगाक्ष का अर्थ होता है आंखों में हल्के लाल और पीले रंग की परत बनना। hanuman ji के नेत्र में भी ऐसी परत बनने का उल्लेख ramayan ग्रंथ में मिलता है। इसी कारण से hanuman ji का एक नाम पिंगाक्ष भी है। अमित विक्रम मंत्र अमित विक्रमाय नमः। hanuman ji का एक नाम अमित विक्रम भी है। अमित का अर्थ है अधिक और विक्रम का अर्थ होता है पराक्रमी। hanuman ji भगवान शिव के अवतार माने जाते हैं। ऐसे में उनके अंदर अथाह बल होना स्वाभाविक है। hanuman ji ने अपने बल से ऐसे अचंभित कर देने वाले कार्य किए हैं जो देवताओं के बल के भी बाहर है। उदधि कर्मन मंत्र ओम उदधि कर्मणाय नमः। उदधि कर्मन का मतलब होता है समुद्र को लांघने वाला। hanuman ji ने सीता माता की खोज में समुद्र को लांघा था, इसीलिए उनका एक नाम उदधि कर्मन भी है। तो दोस्तों, ये थे hanuman ji के चमत्कारी 12 नाम और उनके पीछे की कथा। अगर आपको यह स्टोरी अच्छी लगी हो तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर सकते हैं। और इसी तरह का आपको रोचक तथ्य और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं इसी तरह का वीडियो अपलोड करते रहता हूं। और अगर वीडियो को थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये स्टोरी आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम।